STUDY CLASSES. मैं हूँ छवि सोनी और फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम देखेंगे 11th commerce के लिए यहाँ पर chapter wise weightage for accounts. ठीक है, तो पहले चैप्टर वाइज वेटेज देख लेते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगी कि आपको कौन से सेक्शन के लिए कौन-कौन से चैप्टर्स प्रिपेयर करना है। आपकी जो सेकेंड Exams आ रही है, सेकेंड टर्म एग्जामिनेशंस 50 मार्क्स की होगी, तो एक बार, अ, यहाँ पर सारे चैप्टर्स के वेटेज देख लेते हैं। फ्रेंड्स नोट कीजिएगा कि जहाँ पर भी डैश किए हैं वो चैप्टर्स आपकी Exams में इंक्लूडेड नहीं रहेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए जो सेकेंड चैप्टर है उसका वेटेज है 1 मार्क, यानी यहाँ से 1 मार्क्स का सिर्फ एक ही क्वेश्चन आने वाला है। आगे मैं आपको बताऊंगी कौन-कौन से चैप्टर्स आपको कौन-कौन से सेक्शन के लिए प्रिपेयर करने हैं, इसलिए प्लीज़ कहीं पे भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। और ऐसा ही वीडियो मैंने, अ, statistics के लिए भी ऑलरेडी अपलोड कर दिया, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो सभी चैप्टर्स के वेटेज देख लीजिए, ये पार्ट 1 के चैप्टर्स हैं और ये पार्ट 2 के चैप्टर्स हैं। अब डायरेक्टली देख लेते हैं एक बार। देखिए सेक्शन ए जो है वो 10 मार्क्स का रहेगा, सेक्शन बी 5 मार्क्स का रहेगा। लेकिन यहाँ पर जो आपको चैप्टर्स प्रिपेयर करना है वो इस तरफ आप देख सकते हैं। पार्ट 1 के ये सारे चैप्टर्स अगर आप प्रिपेयर कर लेते हैं तो आपका सेक्शन ए एंड बी हो जाएगा, यानी आपको सेक्शन ए और बी के लिए सभी चैप्टर्स, ये जो यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ, इन सभी चैप्टर्स के एमसीक्यू भी करना है और वन लाइनर क्वेश्चन आंसर्स भी करना है। ठीक है, क्योंकि, अ, 50 मार्क्स के एग्ज़ाम है तो यहाँ पर क्लियरली नहीं बताया गया कि कितने मार्क्स के एमसीक्यू किस चैप्टर्स आएंगे। तो आपको ये जो चैप्टर्स मैं बता रही हूँ पार्ट 1 और पार्ट 2 के, इनके लिए आपको, अ, ये सारे सेक्शन ए और बी के क्वेश्चंस करने पड़ेंगे। यानी आप अपनी टेक्स्ट बुक एक बार रिफ़र कर लीजिए, उसमें सेक्शन ए और जो बी यानी वन लाइनर क्वेश्चन आंसर है वो सब प्रिपेयर करेंगे अगर आप इन चैप्टर से, तो आपकी यहाँ पर प्रिपरेशन जल्दी हो जाएगी। अब देखते हैं मेन, अ, यहाँ पर हमें सेक्शन सी, तो 12 मार्क्स का रहेगा, 3 मार्क्स ईच क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको 4 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है। 6 क्वेश्चन दिए गए होंगे जिसमें से आप 4 अटेम्प्ट करेंगे तो 4 थ्री ज़ा ट्वेल्व, यानी 4 क्वेश्चन 3 मार्क्स के तो 12 मार्क्स हो जाएंगे। 6 क्वेश्चंस होंगे। अब ये 6 क्वेश्चन कौन-कौन से चैप्टर से होंगे ये एक बार देख लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए पार्ट 1 के 2 चैप्टर्स हैं, फोर्थ एंड टेंथ, ठीक है, तो ये 2 चैप्टर्स होंगे और पार्ट 2 के भी 2 चैप्टर्स, 1 और 3। ओवरऑल इन चारों चैप्टर में से ही 6 क्वेश्चंस निकालेंगे जिसमें से आपको कोई भी 4 अटेम्प्ट करना है। तो आप, अ, कोई 2 चैप्टर्स या 3 चैप्टर्स, आप 3 चैप्टर्स तो एकदम अच्छे से प्रिपेयर करके रखिए, राइट। किसी एक चैप्टर को आप स्किप कर सकते हैं, बट, अ, यहाँ पर आपको 3 चैप्टर्स तो प्रिपेयर करके रखने ही पड़ेंगे ताकि आप इजीली यहाँ पर 12 मार्क्स स्कोर कर सकें। तो मैंने आपको चैप्टर्स बता दिया है, राइट। तो ये आपकी जो, अ, blueprint है, उस ये पूरी blueprint आपकी, अ, जो पेपर पैटर्न मॉडल पेपर जो gseb board ने दिया है सेकेंड एग्जामिनेशन के लिए, उस पर से ही बनाई गई है, तो ये रिलायबल है।
आप इसे यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं सेक्शन डी का। ऐसे ही सेम मैंने स्टेटिस्टिक के लिए भी बना दिए, ये ACCOUNTS के है, तो आप स्टेटिस्टिक की जो है वो भी वीडियो चेक कीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। टेक्सचुअल सॉल्यूशंस अगर आप देखना चाहते हैं सभी सब अकाउंट स्टेट्स के, तो वो सारे मैंने अपलोड कर दिए हैं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। प्लेलिस्ट बना दी है 11th commerce एंड स्टेटिस्टिक और ACCOUNTS दोनों आप वहाँ पर चेक कर सकते हैं। और सॉरी ये जो वीडियोस आने में थोड़ा सा डिले हो रहा है, लेकिन अब कल तक सारे जो दोनों सब्जेक्ट और बाकी सारे सब्जेक्ट्स हैं उन सभी के लिए भी ऐसी ही जो blueprint है वो चैनल पर अपलोड हो जाएगी। तो प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ उन स्टूडेंट से जिनको थोड़ी सी डिफ़िकल्टीज़ हो रही है अभी वीडियोस डिले होने में, तो प्लीज़ थोड़ा सा वेट कीजिएगा। अब देखते हैं सेक्शन डी ट्वेल्व मार्क्स का है, जिसमें सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन आएँगे, राइट। तो यहाँ पर तीन क्वेश्चन आपको दिए गए होंगे, आपको टू क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है। तो चैप्टर देख लेते हैं, यहाँ पर दो चैप्टर्स आपको प्रिपेयर करना है, इलेवन एंड सेकेंड। तो इसमें से इन दोनों में से मिलाकर तीन क्वेश्चंस होंगे, आप कोई भी दो अटेम्प्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है कहना कि किस चैप्टर में से दो क्वेश्चन आने वाले हैं। तो अभी तक ये यहाँ पर डिक्लेरेशन नहीं हुआ है कि आपको दो चैप दो क्वेश्चंस किस एक चैप्टर से देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो आपको दोनों ही चैप्टर्स प्रिपेयर अच्छे से कर लेने हैं, उसमें से फिर आप जो इजीली अटेम्प्ट कर सकें वो दो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है, तो आपको ट्वेल्व मार्क्स सेक्शन डी से मिल जाएँगे। अब देख लेते हैं सेक्शन ई इलेवन मार्क्स का। यहाँ पर तो एक ही चैप्टर है पार्ट टू का, फिफ्थ चैप्टर फाइनल ACCOUNTS, तो एक क्वेश्चन आपका इलेवन मार्क्स का यहाँ पे पूछा जाएगा। So friends, I hope video आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि एग्ज़ाम्स टाइम है तो आपके फ्रेंड्स की भी और हेल्प हो सके। और लाइक करना है वीडियो को, शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ, एज वेल एज सब्सक्राइब कर दीजिएगा प्लीज़, ताकि मुझे पता चले कि कितने स्टूडेंट्स चाहते हैं कि मैं 11th commerce के लिए कंटेंट चैनल पर अपलोड करती रहूँ। मिलते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.